हेलो दोस्तों स्वागत करते हैं आप सभी का अपके अपने यूटूब चैनल जैक पूरुपे आज के इस वीडियो में हम लोग क्लाश 10 का सोसल साइंस का जो हम लोग ट्रिकी स्रीस चला रहे थे इसका ये पार्ट 5 होने वाला इसके पहले भी चार वीडियो आप लोग का या सवाल हमारा सबसे पहले सवाल में आपसे कहा जा रहा है कि निम्रिखित में से कौन भारतिये सौतंतरता संग्राम द्वारा गठित सौराज पार्टी से जुड़े वे थे जवाहलल नेहरू और सी-अर्दास, मोतीलाल नेहरू और सुभाचंद्र बोस, महतमा गांदी और ज और राज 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 वर्ड आ गया तो राज वर्ड किसके लिए आता है राज वर्ड किसके लिए आता है राज वर्ड किसके लिए आता है राजा के लिए आता है और राजा लोग क्या पहनते गले में माला पहनते थे वह मोतियों की क्या पहनते थे माला पहनते थे मोति लाल लाल मतलब में होता है लाल एक तरह का किम्ती पत्थर होता है ठीक है तो मोतियों की माला पेहनते थे कौन राजा लोग तो सव राज में आपका जाएगा मोती लाल ठीक है मोती का माला पेहनते थे इस तरह से याद रखिएगा मोती लाल नहरू और सी आर दास यहां पर लग ग करते थे उनके दास बंके रहा करते थे उनके दास भिसे मित्रता रखते थे वरना लेने के देने पड़ाते तो यहां तो ट्रिक से याथ हो गया आप laging सवराज पाले से जुलेवह थे मौतीलाल नहिरु और सी यार सभी को अगला सवाल देखें क्या evaluating question number 12 में आपसे कह रहा है कि लखनव समझोता किस वर्स हुआ था 1916, 1918, 1920, 1922 तो यहां पर आप देख पा रहे हैं लखनव का जो समझोता हुआ था 1916 इस भी में अब चलते हैं इसको trick से याद करते हैं देखें क्या हो जाएगा लख से आपको याद रखना है लख लख से लख तो अभी आप लोग मैट्रिक की परिक्षा दे रहे हो और imagine करो कि आपकी एज कितनी है 16 वर्स है अरिक्तम 14 वर्स या 16 वर्स होता है 14 15 16 इसी के बीच में आपका क्या होता है जब आप मैट्रिक के एग्जाम दे रहे होंगे तो आपका लख है कि आपकी एज कितनी है 16 वर्स है आपका लख है कि आपका एज कितनी है 16 वर्स है इसलिए आपको कोई भी सजा नहीं हो सकती है क्राइम की वहाँ पर क्या होगा समझाओता होगा क्या होगा समझाओता होगा और उस समझाओते के तरह आपको जो है कब हुआ और किस देश के सासक के समर्थन में हुआ था आपको बताना है किस देश के सासक के समर्थन में खिलाफत आंदूलन हुआ था तो राइट अंसर यहां पर आप देख पा रहे हो तुर्की के कारण हुआ था किसके करण हुआ तुर्की के सहयोग से हुआ था उनीस सो 19 में हुआ था, कब हुआ था? 1999 में तुरकी के सहयोग से ये खिलाफत आंदूलन हुआ था, चलिए इसको ट्रिक से याद करते हैं, हम लोग ट्रिक से यहाँ पर क्या लगा लेना है आप लोग को ट्रिक लगाना है, तुरकी से आपको थरकी याद रखना है, यहाँ पर तुरकी थरकी होता है, थरकी वर्ड हम लोग किसके लिए इस्तमाल करते हैं, बेवकूफ के लिए किसके लिए करते हैं, बेवकूफ के लिए तो भाई भारत के खिलाफ तुम आंदूलन कर रहे हो वो क्या है ठरकी है क्या है ठरकी है तीकि इस तरह से याद कीजिएगा अगला सवाल देखते हैं क्या है अगला सवाल है हमारा question number 14 में कह रहा है निमलिकित में से किसे बादसा खान या सीमांत गांधी के नाम से जाना जाता है सरसेद अहमत खान आगा खान खान अब्दुल गफार खान आत्मा गांधी तो यहाँ पर दो नामे आ चुकी है बादसा खान और सीमांत गांधी ठीक है तो यहाँ पर जो फेमस वर्ड होता है वो सीमांत गांधी ही ज इसना लंबा नाम है इसका थी, इसको यहाँ पे trick लगाना थो आसा टफ हो रहा है, इसलिए आपने यहाँ पे गफ़ार और खान, इसके वर्ट से हम लोग जो है trick बनाने का परियास करेंगे, यहाँ पे आप देखोगे कि सीमान्त, सीमान्त यानि कि सीमा का अंत किस ने कर दिय गांधी जी ने भारत पाकिस्तान जब बड़वार हुआ गांधी जी ने उसके सीमा का अंत कर दिया इस तरह से याद किजेगा सीमा का अंत कर दिया कैसे किया 20 से फाल दिया और एक खान बना दिया खान का मतलब होता है एक तरह से जिसे कोईले की खान होता है या फिर किसी पर अगला सा ट्रिक लगाना है ताकि आप लोग के एक्जाम में उसको थोड़ा सा हिंट्स मिल सके क्या यह आंसर हो सकता है इसके इलावा यह नहीं होगा ठीक है चलिए अगला सवल देखते क्या है हमारा गांधी जी को महात्मा की उपाधी किस ने दिया था गोपाल कृष्ण ग गोखले ने तो भाईया महानात्मा किसका होगा क्रिष्ण का होगा ठीक है गोपाल भी उन्हीं को का जाता था ठीक है इसी बात है तो किसका होगा महानात्मा महात्मा यानि महानात्मा यहां पर कौन हो सकता है ठीक है भाई कौन हो सकता है गोपाल क्रिष्ण गोखले क्रिष चौरी चौरा का जो हिंसात्म घटना हुआ, इसके बाद गांधी जी ने कौन से आंदोलन को वापस ले लिया था, तो सत्याग्रा आंदोलन, सभी नवग्या आंदोलन, असयोग आंदोलन या फी भारत छोड़वा आंदोलन, तो क्या हो गया, असयोग आंदोलन को वापस ले और उन्होंने असहयोग कर दिया यानि कि सहयोग नहीं करे गया असहयोग किया ठीक है और असहयोग हांगरन को वापस ले लिया ठीक है इसमें आपको ट्रिक से याद हो जाएगा कोशल में के रहCR जलिया वाला बाग हत्याकांड के उपरांथ किस समीती का गठन किया गया था तो हंटर समीती का गठन किया गया था अब यहाँ पर देखिएगा जलिया वाला बाग हत्या कांड क्या हुआ था इसमें निहत्तों पर गोली चलाए गई थी निहत्तों को मारा गया था तो मान के चलो किसी निहत्तों पर गोली चलाए मारे तो हम दो उसको छोड़ेंगे नहीं न उसको भी मारेंगे, किस से मारेंगे आम लोग उसको हंटर समीति याद रखना है आपको अंसर हंटर समीति कौसर नमर 18 में हमारा गांधे जी ने सभक्ग्या आंधोलन का आरम किस कार्य से किया था यानि कौन से कार्य से जो यह आंधोलन की शुरुवात्वी थी तो अमरन अंसन से कैसरे हिंद पदक वापस करके दांडी यातरा से या सौरिंता दिवस मना करके तो राइट अंसर है यहाँ पर आपका दांडी यातरा करके अब यहां पे आप ट्रिक लगा सकते हो यहां पे जो अवग्या वर्ड है अवग्या यानि आग्या का अवग्या कर देना यानि कि आग्या आपने उसने आग्या दिया कि नहीं चलना है यात्रा नहीं करना है और इनने क्या कि उसकी अवग्या कर दिया यानि उसकी आग्या को नहीं माना यानि कि दांडी यात्रा करके ठीक है यहां से यह ट्रिक लगा लेना आप लोग क्वेश्चन नमबर आते हैं हम लोग 19 पे कह रहा है राजनितिक गदिविर्यों को कुचलने और बिना मुकदमा चलाए जेल में बंद करने का प्रावधान किस एक्ट में था यहां पर आप लोग देख सकते हैं राजनितिक गदिविर्यों को कुचलने और बिना मुकदमा चलाए मतलब की अगर कोई अगर आंदूरन कर रहा है तो उस पर कोई भी मतलब केस मुकदमा नहीं होगा डारेट उसको पकल करके जेल के अंदर डाल दिया जाएगा ठीक है तो हम लोग कैसे याद कर सकते हैं यहां पर कैसे लगा सकते हैं ठीक लगाने के लिए सबसे आसां ट्रिक क्या यहां पर आप ब mourning desta सकते हो कि इस को इस तरह के कानून होता है बिल्कुल गौल मटोल होता है ठीक है इसको कोई समझ नहीं पाया आस तक तरीक है यहारी कि अगर अपनी हग की बात को होगे तो आपको उठा करके जिल के अंदर डाल दिया जाएगा, आप अगर किसी के फायदे के लिए जाओगे बोलने के लिए भाया एक गरीब आदमें इसको छोड़तो मत वारो तो आपको उठा करके जिल में डाल देगा, ठीक है? अगर आप अप कि क्या है हमारा question number 20 पे आते है question number 20 में आपसे कह रहा है कि गांधी इर्वन सम्झाओता कब हुआ था तो यह हुआ था आपका देखर पार रहे हो पांच मार्च 1931 को हुआ था गांधी इर्वन सम्झाओता तो यह वहले डेट जो है न वह काफी important है पांच मार्च 1931 जिसको अंगले वीडियो में